exam पर्यावरण में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न इस video में आप देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को देख रहे हैं, पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका निम्नलिखित में से कौन से क्रियाकलाप का अपने विद्यार्थियों में प्रक्रिया कौशल उपयोग कर सकती है? क्या नृत्य करना, <clears throat> बागवानी करना, वाचन करना या गायन करना? तो सही आंसर क्या होगा आप बता सकते हैं, तो बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बागवानी करना, क्योंकि पर्यावरण अध्ययन में शिक्षिका निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप अपने विद्यार्थियों में प्रक्रिया कौशल का उपयोग कर सकती है? तो नाच करना, नृत्य करना ये कौशल नहीं है, वाचन करना कौशल नहीं है, गायन करना कौशल नहीं है, लेकिन बागवानी करना यानी ये जमीन से जुड़ी हुई पौधे को लगाता है, तो इसमें अपनी प्रक्रिया का कौशल को बोध करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि बगीचे में दो बर्तनों में बीन के बीज बोए गए हैं। अध्यापक ने राधा को एक बर्तन को छाया में और दूसरा सूर्य के प्रकाश में रखने के लिए विकसित करने के लिए कहा। तो राधा को प्रतिदिन के अवलोकन का रिकॉर्ड करने को कहा। इससे राधा को सहायता मिलेगी। क्या आत्मविश्वास बढ़ाने में, या अवलोकन कौशल विकसित करने में, या संप्रतियों की प्रस्तुति में, या समयबद्धता और अनुशासन में? तो बता सकते हैं कि सही आंसर इसका क्या होगा। तो बच्चों, प्यारे दोस्तों, प्यारे शिक्षकगण, इसका करेक्ट आंसर होगा अवलोकन कौशल विकसित करने में उसकी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो आंसर आपका सही होगा, ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि सचिन सामाजिक आर्थिक अभावग्रस्त पृष्ठभूमि से संबंध रखता है। उसकी कक्षा अध्यापिका श्रीमती खुराना को उसकी सहायता करनी चाहिए और कक्षा में ऐसा वातावरण और स्थिति बनानी चाहिए जिससे क्या होगा, उससे संस्कृति और सामाजिक परिवेश को सम्मान दे से देखा जाए, उसके क्षेत्रीय भाषा बोली को हतोत्साहित करे और अंग्रेजी पर जोर दिया जाए, उसे एक अलग समूह के रूप में चिन्हित करे और उससे वे शिष्टाचार और आदतें सिखाएं जिनसे वो सोचती है कि उसके पास कुछ कमी है। तो इसमें से आपको बताना है कि सही आंसर इसमें क्या होगा। इसमें से आप दिमाग लगा के देख सकते हैं, जहां पर आपका हतोत्साहित दिया है वो आंसर आपका गलत होता है। उसके बाद देखें उसे एक स-, अलग समूह, जहां अलग की बात किया जाए तो वो भी आंसर आपका गलत होता है। उससे वे शिष्टाचार और आदतें सिखाएं जिससे वो सोचती है उसके पास कमी है। तो ये यदि कमी है ये भी आपका निगेटिव आंसर हो गया। तो बच गया क्या, एक नंबर। तो ये आपका सही आंसर है। इस तरह से प्यारे दोस्तों आप आंसर को अच्छी तरह से समझकर फाइंड आउट कर सकते हैं कि सही आंसर क्या हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं प्यारे दोस्तों कि पर्यावरण अध्ययन के अध्यापक श्री मेहरा जी अपनी कक्षा में हमेशा भारत का मानचित्र लेकर जाते हैं, क्योंकि यानी अपने स्कूल में ये श्रीमती मेहरा जो है वो भारत का मानचित्र लेकर स्कूल को आता है। तो स्कूल में वो क्लास में क्यों आता है, उसका उद्देश्य क्या है, यही पूछ रहा है। क्या मानचित्र अच्छी प्रकार से बने होते हैं, उन्हें विद्यार्थी पसंद करते हैं? ये तो आपका नहीं होगा, चाहे मानचित्र किसी प्रकार का बना हो तो उसको विद्यार्थी से कोई मतलब नहीं है। दूसरी बात करें कि विद्यार्थी मानचित्र देखकर आनंदित होते हैं, तो विद्यार्थी मानचित्र को देखकर आनंदित क्यों होंगे, उससे क्या उसको फायदा है?
उसके बाद देखिए कि मानचित्र छात्रों को स्थान और दिशाओं की स्थिति को समझाने में सहायक होते हैं, यानी मानचित्र में क्या होता है, वो दिशा और स्थिति को समझाता है। तो करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री आपका सही होगा। और चार नंबर की बात करें इसमें तो छात्र कक्षा में शांत और सावधान बैठे रहते हैं, ये आपका जहाँ भी निष्क्रिय रूप से बैठा रहता है वो आंसर भी आपका गलत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि प्राथमिक स्तर के लिए कौन सी विधि पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के लिए अच्छी नहीं है। यहाँ कह रहा अच्छी नहीं है, इसे आपको याद रखना है। तो क्या विद्यार्थियों को अवलोकन के लिए कहना, ये तो आपका सही है। कक्षा अध्यापन में प्रत्यय तथ्य देना, क्षेत्र भ्रमण करना या लघु चलचित्र दिखाना। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, क्योंकि प्राथमिक स्तर के लिए कौन सी विधि पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के लिए अच्छी नहीं है, यानी प्रत्यय यानी व्याकरण से पढ़ाई करना पर्यावरण अध्ययन से कोई मतलब नहीं है। तो ये आंसर आपका सही होगा, क्योंकि यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सी अच्छी नहीं है, तो आपका करेक्ट आंसर होगा option number two is right. Next question को देख रहे हैं, आपके पास क्वेश्चन क्या कर रहा है कि श्रीमती मनीषा पर्यावरण अध्ययन के लिए शिक्षण के लिए अच्छा वातावरण बनाना चाहती है, वे योजना बनाती है। तो सही आंसर क्या होगा, सप्ताह अंत में अतिरिक्त कक्षा लेना, या विद्यार्थियों को लिखित सामग्री देना, या उनके द्वारा दी गई सामग्री को याद करना, या आसपास के क्षेत्र के सर्वे का आयोजन करना। तो प्यारे विद्यार्थियों, प्यारे दोस्तों, आपको याद होनी चाहिए जब भी आप पर्यावरण के बारे में अध्ययन कर रहे हैं तो आपको विशेष क्षेत्र के बारे में आपको जानकारी रखनी चाहिए। तो इसमें से देखिए पर्यावरण अध्ययन के बारे में हम क्षेत्र का आयोजन करते हैं, उसका सर्वे करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि पर्यावरण अध्ययन शिक्षण उपागम का अनुसरण करता है, क्या होता है, सामाजिक रचनावादी, साहचर्यवादी, व्यवहारवादी या अवलोकन जन अधिगम। तो बताएं सही आंसर इसका क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर होगा सामाजिक रचनावादी, क्योंकि पर्यावरण अध्ययन शिक्षण उपागम का अनुसरण करता है समाज के बारे में। अगर ये video आपके लिए अच्छा रहा तो video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मन लगाकर पढ़ाई कीजिए और परीक्षा में अच्छे अंक को प्राप्त कीजिए। Thank you for watching my video.